हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं TechBar. और आज आप लोगों से मैं बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास एक iPhone नहीं है, आपने कभी iOS यूज़ नहीं किया, आप बहुत टाइम से एक Android यूज़र हो, तो आप एक क्या features iPhone के मिस कर रहे हो। तो ये मेरे माइंड में ऐसे क्वेश्चन आया, जैसे कि मतलब मैं बहुत सारे कमेंट पढ़ता रहता हूँ, लोग है ना हमेशा लड़ते रहते हैं नीचे कि Android में ये अच्छा ही है, ये अच्छा ही है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं दोनों साइड की तरफ से बातें रखूँ। मैं सेम वीडियो Android के लिए भी बनाने वाला हूँ, जहाँ पर मैं पूरा Android को सपोर्ट करूँगा और मैं आज आप लोग को बताने वाला हूँ iOS के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। जो चीज़ मेरे को लगता है एक पर्सनली सबसे पहली कि जो Android यूज़र बहुत ही मिस करेंगे वो है सिक्योरिटी। सिक्योरिटी ना आज के टाइम पे ना ज़्यादातर लोगों को मतलब मैटर नहीं करती, सबको लगता है ठीक है भाई फ़ोन में अगर वायरस आ गया फिर कोई हैक कर भी लेगा तो हमारा क्या जा रहा है। बट वहीं पे एक जो मतलब समझता है, इंजीनियरिंग समझता है या फिर पीछे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज समझता है, उसको पता है कि भाई आज के टाइम पे डाटा सबसे महंगी चीज़ है, तो वो हर कोई मतलब अपने डाटा को संभाल के रखना चाहता है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर iOS के बारे में, तो यहाँ पर बेस्ट प्राइवेसी और बेस्ट तरीके की सिक्योरिटी हमें iPhone के अंदर मिलती है, जो कि iOS है। अगर मैं यहाँ पर इसकी कुछ रीज़न बताऊँ ऐसा क्यों है, तो सबसे पहला रीज़न तो ये है कि Android में एक प्रॉब्लम है कि वो ओपन सोर्स है। इसका मतलब होता है कि कोई भी कंपनी जो है Android को उठाकर उसके ऊपर अपनी स्किन लगाकर मार्केट में बेच देती है। ऐसा हमने बहुत ही लोकल मतलब ब्रांड्स में देखा हुआ है कि अजीब अजीब स्किन वाले आते हैं। तो ये ओपन सोर्स की वजह से है। और इसी की वजह से, क्योंकि आपको पूरा का पूरा Android सिस्टम ही ओपनली मिल रहा है, पूरा मार्केट में रखा हुआ है, अंदर से कैसे बना, कौन कौन सी लाइब्रेरीज होती है, तो इससे प्रॉब्लम ये होती है कि बहुत ही ईजिली हैकर्स को सारी इन्फॉर्मेशन होती है कि फ़ोन को पूरा हैक कैसे करना है। ये थोड़ी सी प्रॉब्लम स्टार्टिंग से रही है और इसलिए आप लोगों को पता होगा कि सैमसंग जो ब्रांड है उसने जो अपने Android को इस लेवल तक पहुंचा लिया है, बहुत सारी इनक्रिप्शन करके, एक अलग से कर्नल लेवल पर सिक्योरिटी बढ़ाकर, इसलिए वो कम हैक होते हैं। नहीं तो बाकी जो लोकल ब्रांड होते हैं या फिर जो थोड़े से मिड रेंज वाले ब्रांड होते हैं उनमें थोड़े बहुत सिक्योरिटी के इशूज़ रहते हैं और तभी आप लोग को अजीबोगरीब ऐड दिखते रहते होंगे, फ़ोन भी हैक हो जाते हैं और वायरस की बहुत ही मतलब कॉमन प्रॉब्लम है और उसकी वजह से आपको बहुत सारे लैग देखने को मिलेंगे, आपका फ़ोन है ना बहुत बहुत हैंग होता रहेगा। तो ये एक रीज़न होता है जो Android के मिड रेंज वाले बहुत ज़्यादा फेस करते हैं। अब दूसरा पॉइंट आ जाता है स्टेबिलिटी और एक फास्ट फीलिंग का, जो कि पूरे iOS की जो फीलिंग है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट रहती है। इसके पीछे वैसे बहुत सारे रीज़न है। मैं यहाँ पर जो है ना प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप लोग को बताना चाहूँगा। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है जिसके अंदर पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम बना हुआ होता है, वो इंजीनियर्स की जानने वाली चीज़ है, बट मैं आप लोग को बता सकता हूँ जिस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में iOS बना हुआ है वो काफ़ी सही है, काफ़ी अच्छे रिसोर्सेज एक वर्ड यूज़ करा जाता है कि अगर आप मान के चलो रैम, प्रोसेसर और ऑपरेशंस, ये सारे ना एक टेक्निकल टर्म्स होती है और इन सबको रिसोर्सेज बोला जाता है और रिसोर्स मैनेजमेंट आती है एक चीज़ जो कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के थ्रू होती है, वो iOS की बहुत ही अच्छी रहती है। इसलिए आप लोगों ने सुना होगा कि iPhone की रैम मैनेजमेंट बहुत अच्छी है, और इसीलिए जो है iPhone को ना बहुत ही कम कैपेसिटी की बैटरी चाहिए होती है। एक Android की बात करूँ, चार हज़ार एम एच की बैटरी ले जाता है वो, तब भी पूरा एक दिन नहीं निकाल पाता। वहीं पे एक iOS जो है सिर्फ तीन हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार दो सौ के बार तो तीन हज़ार एम एच की बैटरी डली हुई होती है और फिर भी वो पूरा एक दिन निकाल देती है और फिर भी रात को पंद्रह परसेंट बच जाता है। तो इससे पता लगता है कि जो iOS की एफिशिएंसी है ना वो बहुत ही बेटर है और एक स्टेबिलिटी मैं आप लोगों को बता ही चुका हूँ कि बहुत ही कम हैंग करता है और फास्ट सच में iOS बहुत ही ज़्यादा रहा है हमेशा से। Android तो अब जाके फास्ट हुआ है, नहीं तो iOS की मतलब एक अच्छी खासी लेगेसी रही है कि मतलब बेस्ट स्टेबल और फास्ट एक्सपीरियंस देते हुए आए हैं। वैसे फास्ट और स्टेबल होने के पीछे एक और रीज़न है, वो ये कि एप्पल जो है अपना सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर खुद से डिज़ाइन करता है, जिसका पूरा मैक्सिमम तरीके से यूज़ लेते हैं लोग। क्या होता है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर? सॉफ्टवेयर मतलब तो आप लोग समझ गए होंगे Android सिस्टम, iOS जैसे कि इसके अंदर, और नहीं तो विंडोज़ भी आती थी यूआई पहले तो। तो ये सारे हो जाते हैं सॉफ्टवेयर, जो कि एप्पल का खुद का iOS है, तो उनको एक एक चीज़ पता है कि भाई कहाँ से मैक्सिमम यूज़ निकाल लेना है इसका। ऊपर से एप्पल की खासियत भी ये है कि अपना हार्डवेयर जो है लोग खुद पिक करते हैं। जो एप्पल का ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट आ जाता है, तो इसका ना उनको पता है एग्जैक्टली मैं इस प्रोसेसर को मैक्सिमम तरीके से कैसे यूज़ में लेना है। और इसीलिए यही रीज़न है कि गूगल जब अपना पिक्सल बनाता है वो इतना smooth एक्सपीरियंस देता है, इतना स्टेबल और इतना secure एक्सपीरियंस देता है। और अब मैं आप लोग को बताने वाला हूँ एक बहुत ही बड़ा पॉइंट जो कि एक Android यूज़र मिस कर रहा है, वो है Apple ecosystem. इतना अच्छा ecosystem ट्रस्ट मी गाइज अभी तक मार्केट में कोई डेवलप ही नहीं कर पाया है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एप्पल प्रोडक्ट के बारे में, तो यार एक बार इमेजिन करो कितने सारे हैं। एप्पल एयरपॉड्स जस्ट आपको कान में लगाने हैं, आपके iPhone से कनेक्ट हो गए, कितनी ईजी बनाई है आपकी लाइफ। ऐसे ही अगर मैं बात करूँ एयर ड्रॉप के बारे में, अगर आपके पास iPhone है या फिर आपके पास दूसरे दोस्त के पास भी iPhone है या फिर मैक है, मैक मतलब जब मैकबुक प्रो आती है लोगों के लैपटॉप, आपको कोई भी फोटो वीडियो कितनी भी बड़ी क्यों ना हो आपको ट्रांसफ़र करनी है, just peer to peer connection बन जाता है, मैक्सिमम दस सेकंड के अंदर फाइल ट्रांसफ़र। इससे ईजी और क्या चाहिए, और वो भी सिक्योरिटी के साथ। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर सब सब चीज़ें सिंक करने के बारे में, आई क्लाउड की आपको स्टोरेज मिल जाती है, और अच्छी बात यह है कि पूरा secure सिस्टम रहता है, वो भी इनक्रिप्टेड रहता है, प्राइवेसी वहाँ पर भी रहती है, और इतने सारे रीज़न है। कंटिन्यूटी के बारे में अगर मैं बात करूँ तो कंटिन्यूटी के खुद जो है दस फीचर है, जैसे कि अगर मेरे iPhone पे कोई फ़ोन आ रहा है और मेरा फ़ोन मेरे आसपास नहीं है और मैं मैकबुक प्रो पे अपना काम कर रहा हूँ, तो मेरे जो है मैकबुक प्रो पे फ़ोन आ जाएगा, मैं उससे उठा सकता हूँ और बात कर सकता हूँ, और मतलब फ़ोन मेरा पता नहीं कहाँ पर होगा, कोई मतलब नहीं है। ये चीज़ देख सकते हो आप लाइफ को कितना इजी बनाता रहता है। वहीं पे अगर आप एप्पल वॉच यूज़ करते हो और अगर आप एक सेटिंग को ऑन कर देते हो कि जैसे ही मैं अपने लैपटॉप के पास आऊँ वो अपने आप अनलॉक हो जाए, आपको पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं है, तो ये चीज़ भी पॉसिबल है। तो ये चीज़ें जो आप लोग मिस कर रहे हो ना, ये सिर्फ एक्सपीरियंस करने वाली चीज़ है। एक बार बंदा इसके अंदर चला जाता है तो उसको पता लगता है कि भाई मेरे लाइफ का इतना सारा टाइम तो इसी चीज़ की वजह से सेव हो गया। तो भाई ये बहुत बड़ी बात है। अगर आप एक एप्पल प्रोडक्ट खरीदते हो, यही रीज़न है कि इसलिए बंदा सब कुछ खरीदता हुआ चला जाता है एप्पल का, क्योंकि उसकी लाइफ ईजी होती रहती है। मैंने एक और चीज़ नोटिस की है कि अगर मैं अपने आईपैड पे कोई भी एक लगा लो कोई वेबसाइट खोल कर बैठा हूँ, बट मेरा भी जो है मतलब मेरे को निकलना पड़ा, बट मुझे स्टिल उस आर्टिकल को पढ़ना है, तो मैं सिर्फ अपने iPhone को ऑन करूँगा और मैं सफारी खोलूँगा और ऑटोमेटिकली वही वेब पेज जहाँ से मैं पढ़ रहा था वहाँ से खुलेगा। ये चीज़ें आप देख सकते हो कि यार कंटिन्यूटी कितनी मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी यहाँ पर Apple ecosystem की। ये सारी बातें बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो जाती है। इसके अंदर हमारे कैलेंडर का जितने भी मैं मार्क करूँगा कि हाँ भाई मुझे इस दिन ये काम करना है, चाहे मैं अलार्म सेट करूँ, रिमाइंडर सेट करूँ, वो मेरे हर एक प्रोडक्ट के अंदर दिखेगा। फेस टाइम भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, सिर्फ आपको वीडियो कॉल करनी हो अपने दोस्त को तो बहुत ही ईजी रहता है। और ऊपर से आई मैसेज भी, जैसे कि व्हाट्सएप है वैसे इनका आई मैसेज है और बहुत ही कूल कूल features है उसके अंदर भी। इन शॉर्ट जैसे ही आप Apple ecosystem को एक्सपीरियंस करोगे आपको सच में बहुत ज़्यादा पसंद आने लगेगा, आपको पता लगेगा कि यार कितना मतलब कनेक्टेड हो सकती है सारी टेक्नोलॉजी, तो आप उसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करोगे। अब नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है अमेजिंग ऐप्स। मैं एक्सप्लेन करता हूँ। मैं आप लोग को अगर गूगल की ऐप के बारे में बात करूँ, चाहे वो यूट्यूब हो या फिर वाई टी स्टूडियोज़ हो जो कि हम लोग यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं, ट्रस्ट मी मुझे नहीं पता कैसे ये चीज़ पॉसिबल है, बट हाँ मतलब जितनी भी गूगल की ऐप्स है वो Android से ज़्यादा अच्छी iOS के अंदर चलती है और ये मुझे बहुत ही फ़नी बात लगती है। तो ये एक चीज़ है जो कि मतलब बहुत अच्छा है। ऊपर से जो आप ऐप स्टोर खोल कर देखोगे जब iOS का मतलब iPhone के अंदर, तो उसका ऐप्स का पोर्टफोलियो बहुत अच्छा है। हो सकता है कि आपको कुछ ऐप्स खरीदनी पड़े, पेड होती है जो कि गलत बात है, बट लेकिन जो भी फ्री ऐप्स भी है वो बहुत ही अच्छा काम करती है, स्टेबल तरीके से काम करती है। और इसके पीछे फिर से वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का रीज़न है और कुछ एप्पल जो है इतने अच्छे पैरामीटर्स सेट कर देता है कि अगर कोई भी डेवलपर कोई ऐप बनाकर डाल रहा है ऐप स्टोर के ऊपर, तो उसको मतलब एक तो ऐप सुंदर दिखनी चाहिए, स्टेबल होनी चाहिए, इतनी सारी चीज़ें होती है कि उसकी यूआई बड़ी यूज़र फ्रेंडली होनी चाहिए। यूज़र फ्रेंडली मतलब कि कोई भी बंदा यूज़ करे उसको मतलब मुश्किल ना लगे, इतनी सारी चीज़ें हो जाती है। इसलिए बहुत सारे लोग बोलते हैं कि iPhone के अंदर बहुत ही अमेजिंग ऐप्स रहती है। अब लास्ट पॉइंट आ जाता है अपडेट्स। वैसे तो आजकल जो है कुछ कुछ है ब्रांड जो अपने Android अपडेट बहुत ही जल्दी जल्दी देते हैं, बट स्टिल मतलब वो अच्छी लेवल के नहीं होते, वो कोई ना तो कोई एक नई प्रॉब्लम खड़ी कर देते हैं। बट वहीं पे अगर मैं बात करूँ iOS के बारे में, जब इसका अपडेट आता है तो वो बहुत ही सीरियस अपडेट होता है। क्या तो उसके अंदर बहुत अच्छी आपको performance ठीक होते हुए दिखेगी, बहुत सारे मतलब लैग कम होते हुए दिखेंगे, तो ये बहुत अच्छी बात है। जब भी iOS का अपडेट आता है वो बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है, सिक्योरिटी बढ़ाता है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। और उससे भी अच्छी बात ये है क्योंकि जो है एप्पल सिर्फ एक ही फ़ोन के ऊपर ध्यान दे रहा है, वो है अपनी iPhone की जो पूरी लाइनअप है, चाहे वो iPhone 5 हो, 6 हो, 7 हो, हमें सबके अंदर अपडेट देखने को मिलता है। तो मुझे ये बहुत ही अच्छी बात लगती है कि हाँ भाई कंपनी जो है अगर बंदे ने पाँच साल पहले भी फ़ोन ख़रीदा है वो भी मैटर करता है उन लोगों को और उसके लिए भी अपडेट आते हैं, तो ये भी एक बहुत ही बड़ी चीज़ बन जाती है। तो ये सारे कुछ पॉइंट्स थे जो मुझे पर्सनली फील हुए कि हाँ जो एक Android यूज़र मिस कर रहा है। बट हाँ, ऐसी बहुत सारी चीज़ें भी है जो कि iOS के अंदर बहुत बुरी है, जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बताऊंगा जब मैं Android को सपोर्ट करूंगा। तो उसके लिए ज़रूर मतलब अपने सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर लो और नोटिफिकेशन बेल पे। और अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो, आपको कुछ भी ऐड करना है इसके अंदर iPhone को सपोर्ट में, आप नीचे कमेंट सेक्शन में ऐड कर सकते हो, मैं पक्का पढ़ रहा हूँ। हो सकता है कि इसका पार्ट टू भी आ जाए। और लाइक करके ज़रूर जाना और सब्सक्राइब करके हमारी TechGang जानकारी हम लोग क्वालिटी भी रखते हैं। अगले मिलते हैं, thanks for watching.